So hello everyone, welcome back to this channel Agri Examer, myself Abhishek Dubey, and today we will discuss most important and frequently asked question of horticulture JRF, SRF and AFO and some important question of net horticulture and DDO SO. So without any delay, let's get started. So पहला क्वेश्चन है which of the following is informal style style of gardening. इनमें से कौन सा गार्डनिंग का फॉर्म इनफॉर्मल स्टाइल है? तो मैं आपको बता दूं कि फॉर्मल में, फॉर्मल गार्डनिंग स्टाइल में सब कुछ स्ट्रेट लाइन में होता है, मतलब जो अगर एक तरफ है तो ऐसा ही स्ट्रक्चर इस तरफ भी होगा, तो उसे हम फॉर्मल कहते हैं, जबकि इनफॉर्मल में इसके रिवर्स होता है। तो Persian garden and Italian garden and Mughal garden is a formal garden, ये फॉर्मल गार्डन होता है, जबकि इंग्लिश गार्डन जो है ये इनफॉर्मल गार्डन होता है, English garden and Japanese garden. So right answer will be English garden, English garden हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब plant suitable for topiary is, topiary के लिए कौन सा प्लांट सूटेबल है? तो सबसे पहले टोपियरी होता क्या? टोपियरी एक तरीके का आर्ट होता है कि ट्रेनिंग और प्रूनिंग करके किसी भी प्लांट को एक पर्टिकुलर शेप देना, जैसे कि शूज का शेप दे दिया, गिटार का शेप दे दिए, अम्ब्रेला का शेप दे दिए, तो उसे हम टोपियरी कहते हैं। तो इसमें ऑप्शन जो हैं Gardenia florida, Russelia juncea, Duranta plumeria, Lagerstroemia indica. So इसका जो राइट आंसर होगा वो डुरा, डुरांटा प्लूमेरी होगा। इसमें और भी प्लांट्स होते हैं जैसे कि एकेसिया मोडेस्टा एंड कोलेड्रम इनरेटेड और बहुत सारे हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to food production specification TCS of tomato ketchup, जो टोमेटो का केचप होता है उसका टीसीएस कितना होना चाहिए फूड प्रोडक्शन ऑर्डर के अकॉर्डिंग? 25 ब्रिक्स, 15 ब्रिक्स और 10 ब्रिक्स और 13 brix. So right answer will be 25 Brix, ये हमारा राइट आंसर होगा फूड प्रोडक्शन ऑर्डर के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, optimum pH of good jelly should be, जो जेली होता है उसका ऑप्टिमम पीएच कितना होना चाहिए, क्या कितना होना चाहिए? तो जेली क्या होता है? जेली एक तरीके से मतलब ट्रांसपेरेंट होता है, फूड प्रोसेसिंग के बाद यूज़ किया जाता है, मतलब फूड प्रोसेसिंग के बाद तैयार किया जाता है, जिसमें कि टीसीएस जो होता है, टीसीएस हमारा 65% होता है, 45% हमारा फ्रूट जूस होता है, और जो पेक्टिन, एक गुड जेली का जो पेक्टिन होता है 0.5 होता है पेक्टिन। फिर इसका जो ऑप्शंस हैं 0.5, 1, जो 1.5 to 2.5, 3.2 to 3.5, 4.5 to 6 point. So right answer will be 3.2 to 3.5। ये बुक्स के अकॉर्डिंग वेरी करता है, जैसे आर के शर्मा में 3.2 लिखा है, लेकिन किसी बुक में दूसरा लिखता है, लेकिन ऑप्टिमम जो होता है मिनिमम वो मतलब एवरेज यही होता है। Next question is the Processing temperature of canned vegetable, canned vegetable का जो मतलब प्रोसेसिंग टेम्परेचर होता है वो कितना होना चाहिए या कितना होता है। तो सबसे पहले कैन होता क्या है, कैन वेजिटेबल, तो जो हमारे स्पॉयलेस ऑर्गेनिजम्स होते हैं, स्पॉयलेस ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया, फंगस, इनको हम जब कंटेनर में, किसी कंटेनर में अगर हमने फ्रूट रख दिया तो इसके बाद हम इसके हीट देते हैं, एक हीट टेम्परेचर देते हैं, तो जिसकी वजह से ये स्पॉयलेस जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो मर जाते हैं, तो उसे हम कैंड वेजिटेबल या कैंड कैनिंग कहते हैं। सो इसका जो ऑप्शंस हैं 240 फ़ारेनहाइट, 220 फ़ारेनहाइट, तो टू दो सौ फ़ारेनहाइट, दो सौ साठ Fahrenheit. So right answer will be 220 Fahrenheit, 220 हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है spray of which following PGR induces femaleness of food. इनमें से कौन सा प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर फेमलनेस या मतलब नारित्व को बढ़ाता है, मतलब फेमलनेस को बढ़ाता है, फीमेल जो ऑर्गन्स होते हैं उनको बढ़ाता है। Abscisic acid, naphthalic acid, acetic acid, G A three या मेलिक हाइड्रोजाइड। सो इसका जो राइट आंसर होगा नेफ्थलिक एसिडिक एसिड, ये हमारा राइट आंसर होगा। ये फीमेलनेस को इंड्यूस करता है या बढ़ाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in vitro techniques optimum concentration of indolic butyric acid for inducing rooting is. जो इन विट्रो कंडीशन या लैब जो इन विट्रो कंडीशन में उसमें जो रूटिंग को अगर हमें इंड्यूस करना है तो कितना हमें मतलब आईबीए का कॉन्सेंट्रेशन रखना पड़ेगा। सो ऑप्शंस हैं zero point five M G litre, one point five M G litre, one point two M G litre, four M G litre. So इसका जो राइट आंसर होगा 0.5, यानी option A is the right answer. Next question is CAZRI is located at Central Agriculture Arid Zone Research Institute. Central Arid Zone Research Institute कहाँ पे लोकेटेड है? Option A Bikaner, Jodhpur, Ajmer and Pali. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो जोधपुर होगा। ये नेट 2013 horticulture में क्वेश्चन पूछा गया था, काजरी कहाँ पे लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है indeterminate variety of tomato. Tomato की जो इनडिटर्मिनेट वेराइटी है वो कौन सी है? पंजाब छुआरा, पूसा गौरव, पूसा बिहार, पूसा अर्ली ड्रॉप। तो इनडिटर्मिनेट और डिटर्मिनेट क्या होता है? इनडिटर्मिनेट में जो मेन एपिकल एपिकल बड होता है वो ग्रोथ करता रहता है, जबकि डिटर्मिनेट में आ, जो मेन स्टेम होता है, मेन जो एपिकल होता है वो ग्रो नहीं करता है। जैसे अगर ये है तो इसको ये ग्रो नहीं करता है, साइड के जो है ये ग्रो करते हैं, तो इसे हम डिटर्मिनेट टाइप टोमेटो कहते हैं। तो इसमें जो ऑप्शन है आ, इसमें राइट आंसर हमारा पूसा अर्ली ड्वार्फ होगा, पूसा अर्ली ड्वार्फ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा short and fruit borer resistant cultivar of okra. इसमें ओकरा का कौन सा cultivar short and fruit borer resistant cultivar है? तो पूसा सावनी ये एक तरीके से येलो वेन मोजेक वायरस का रेसिडेंट है। पूसा रेड भिंडी वन, लॉन्ग ग्रीन हरभजन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो रेड भिंडी वन होगा।
और ये हमारा येलो वेन मोजेक वायरस का रेसिडेंट है Pusa Sauni. Next question is a pellagra is a due to deficiency of, जो पेलाग्रा डिजीज होता है किसकी डिफिशियंसी से होता है? Thiamine B one, riboflavin B two, nicotinic acid, pyridoxine B six. So इसका जो राइट आंसर होगा विटामिन्स में निकोटीन, निकोटेनिक एसिड होगा, ये राइट आंसर होगा। Next question is at present maximum area under true potato seed technologies. True potato seed जो पोटैटो से रिलेटेड है वो उसका मैक्सिमम एरिया कहाँ पे है? UP, Tripura, MP and Maharashtra. So right answer will be Tripura. Tripura right answer है। ट्रू पोटैटो सीड इसमें अगर एक हेक्टेयर में हमें कल्टीवेशन करनी है तो 500 से 100 लगता है, 100 ग्राम लगता है सीड। यह ट्रू पोटैटो सीड यह बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है मॉडर्न एग्रीकल्चर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है pointed gourd is commonly propagated by, जो पॉइंटेड गार्ड होता है वो कॉमनली किसके द्वारा प्रोपिगेटेड किया जाता है? राइजोम्स के द्वारा, शकर्स के द्वारा, सीड के द्वारा या स्टेम कटिंग के द्वारा। तो राइजोम्स तो कुकरबिटीज में कहीं नहीं होता, शकर्स भी नहीं, सीड, सीड में होता है लेकिन कॉमनली प्रोपिगेटेड बाय स्टेम के द्वारा कॉमनली ये प्रोपिगेटेड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है best time for budding in berries. तो सबसे पहले बडिंग होता क्या है, जैसे कि एक हमारा सायन है या कोई भी बड है एपिकल, और एक हमारा रूट स्टॉक है जो मजबूत है, विग्रस है, तो इसको जब हम इस पे अटैच कराते हैं, सायन को इसमें ले जाके हम जोड़ते हैं और उससे जो नया प्लांट, एसेक्सुअल मेथड है ये एक तरीके से प्रोपिगेशन का, जो नया प्लांट इंड्यूस होता है उसे हम बडिंग कहते हैं। तो इसमें जो बेर के लिए पूछा है तो बेर के लिए जो ऑप्शन है February to March, May to June, June to September, October to November. So right answer इसका जो होगा जून टू सितंबर होगा। बेर में अगर हम बडिंग करते हैं तो जून से सितंबर के लिए बेस्ट मेथड, बेस्ट टाइम होता है। Next question is a phalsa is a, pruned in the month of, जो फालसा होता है वो किस मंथ में प्रून किया जाता है, प्रूनिंग उसका कब किया जाता है? दिसंबर, फरवरी, जून टू अक्टूबर। तो नॉर्मली यह दिसंबर में किया जाता है, दिसंबर में फालसा का किया जाता है। ये सारे क्वेश्चन जो 15 क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं ये कहीं ना कहीं नेट, JRF और SRF में horticulture में पूछे गए हैं, सारे के सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ये रिपीट होते रहते हैं। So thank you for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।